नमस्ते, मैं हूं doctor Sameer Arbat, OneHealthcare Nagpur India से, और आज मैं आपसे बात करने वाला हूं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के रीसेंट omicron variant के अपडेट के बारे में। हाल ही में हुई वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की प्रेस कॉन्फ्रेंस में डेटा जारी किया गया है कि omicron variant डेल्टा से काफ़ी ज़्यादा जल्दी फैलता है। इन दोनों वेरिएंट्स की वजह से होने वाली बीमारी के जो सिम्टम्स है बराबर है और दोनों में डिफरेंशिएट करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। हाल ही में इंडिया में स्पेसिफिकली महाराष्ट्र में क्लस्टर्स फॉर्म हो रहे हैं। क्लस्टर्स का मतलब एक स्पेसिफिक एरिया में नंबर ऑफ केसेस जब बढ़ जाते हैं, जैसे जैसे ये क्लस्टर्स बढ़ने लगते हैं वैसे आगे जाके कम्युनिटी स्प्रेड होता है। ऐसे समय पे एक पीक या फिर वेव आने के चांसेस बढ़ जाते हैं, इसलिए क्लस्टर फॉर्मेशन के समय ही हमें एक्स्ट्रा प्रिकॉशंस लेना ज़रूरी हो जाता है। सीडीसी के रिसेंट डेटा के अकॉर्डिंग यूएस में 59% केसेस ऑलरेडी omicron variant के हैं, जबकि 41% केसेस डेल्टा वेरिएंट के हैं। WHO के रिसेंट रिकमेंडेशन में सबसे ज़्यादा जोर दिया गया है वैक्सीनेशन पे। अगर आपका वैक्सीनेशन नहीं हुआ है तो जल्द से जल्द वैक्सीनेशन कराना आपको ओमिक्रॉन से प्रोटेक्शन दे सकता है। इसी के साथ में WHO ने फिजिकल डिस्टेंसिंग, मास्क पहनना और रेगुलर हैंड वॉश को ओमिक्रॉन से बचने का सबसे इफेक्टिव तरीका बताया है।